हेलो फ्रेन मैं हूँ प्रीती और स्वागत करती हूँ आपका मेरी किचल में रच्छा बंदन का तेवार आ गया है तो अपने घर पे अपने हाथों से मिठाई बनाए अपने भाईया को खिलाई अपने बच्चों को खिलाए उनको पते ही नहीं चलेगा कि यह मिठाई अपने इसमें लिया है यह मैंने लिया है गुल्खन थोड़ी सी है यह किसी भी पान के दुकान में आसानी से मिल जाता है यह मैंने हरे वाले फूड कलर लिये है उसके बद हम एक बाउल ले लेंगे उसमें हम डालेंगे कर्डेंश मिल्क इसके बाद हम यह फूड कलर इसी में डाल लेंगे और इसे अच्छे से फेट लेंगे थोड़ा सा कलर में और डाल रही हूं क्योंकि मुझे थोड़ा कम लग रहा था इसलिए इसे हम अच्छे से मिला लेंगे यह देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके नारियल का बुरादा डाल देंगे इसमें और इसे अच्छे से मिलाते रहेंगे अगर आपको कंडिन्स मिल कम लगे तो आप थोड़ा सा उपर से एड़ कर दीजेगा एक चमच उससे इसमें कोई फरक नहीं आएगा कलर में कि यह देखे थोड़ा सा मैं इसमें डाल दी हूँ और थोड़ा सा बचा लेंगे हम लड़ू के उपर कोटिंग करने के लिए और इसे हम मैं हाथों से अच्छे से मिला लूँगी जैसे आटा गूतते हैं ना उसी तरह और थोड़ा सा हाथों में लेके हम इसे अच्छे से हाथों से मिला लेंगे और थोड़ा सा हाथों में लेके हम इसे दवाक के गोल करेंगे यह देखिए अच्छे से गोल हो जा रहा है यह हमारा नारियल लडू बनाने के लिए एकदम पर्फेक्ट डू है अब इसे हम गोल गोल कर लेंगे थोड़ा सा हातों से चप्टा कर लेंगे और इसके सेंटर में हम थोड़ा सा गुलकंद डाल देंगे चुटकी भर डालना है ज्यादा नहीं डालना है और चार तरफ से मिक्सचर को उठाके हम चार तरफ से गोल कर देंगे जैसे पराठा वगरा बनाते है ना स्टेफिंग भर के उसी तरह से हम इसमें भरना है यह देखिए कितना अच्छा से हमारा लड्डू का सेप आ गया है यह देखिए लड्डू हमारा बन गया है अब इसके उपर हम सुखा नार्यल से कोट कर देंगे सेम इसी प्रोसेस से हम बाकी की भी नार्यल लड्डू बना लेंगे और यह देखिए लग रहना बिलकुल मार्केट वाला तो आप इस रक्षा मंदान एक बार इस नार्यल लड्डू को बना कर जरूर ट्राय किजिए आपके भाई बहन सब को बहुत पसंद आएगा और सब आपकी तारीफ करेंगे और यह देखिए मैं तोड़के भी दिखा दे रही हूं आपको लग रहा है ना बिलकुल मार्केट वाला नार्यल लड्डू तो इस रक्षा मंदन आप एक बार जरूर ट्राय किजिए आपके पास जो कलर है आप उससे लड्डू बना सकते हैं मैंन होते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए